दुलहनसी सजी रूही तैयारी गनगौर पूजा की रूही भी कर रही है दुलहनसा श्रिंगार अपने अर्मान के लिए जी हाँ आज रूही सच सवर रही है मेकप, हेवी जूलरी और रंग भी रंगे कपड़े पहन रही है अपने अर्मान के लिए जी है कर दोचने आज रही है अर्मान के लिए लाप रही है झाल मान बटनी रही है पूंट्टे रही है यादी आज़ श्राफ बटनी मेलेगे अर्मान के लिए झाल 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 स्पेशल गण्गोर है हमारा . जिसमिंए हमसबने रहेंगा चोली पहनी हैं . एक अच्छी जूल्री पहनी आप देख सकते हैं बैंगल्स हैं मैचिंग, ये चोकर वाला गला, बंद गला निकलिस है, ये टिपिकल सुहागनों वाली नतनी है, ये राज़स्तान इमारवारी टीका है, तो काफी मेहनत की गई है लुक के ओपर, काफी मेहनत की गई है लुक के ओपर, all thanks to the wonderful creative costume team, Nisha, Ma'am, Rajan, Sir, everybody, they personally look into it, so I think उनी की मेहनत है कि हम सब पूरा परिवार इतना सुन्दर लग रहा है, रूही is deeply in love with Arman, तो वो तैयार होती है and she is expecting की एक दिन Arman सब को ये सच बता देगा और अभीरा से वो डिवास कराने की भी तैयारी उसकी चल रही है, भई इतना ही नहीं, आज तो रूही ने अर्मान के नाम की चुन्दरी भी पहनी है, वो भी सुहागनो वाली, कहीं न कहीं रूही को ये विश्वास है कि अर्मान अभीरा से डिवास लेकर उससे शादी कर लेगा, तभी तो जब अर्मान रूही के पास पहुचता है, तो देखिए कैसे वो अपने अर्मान की नजर उतार रही है, लेकिन रूही को ये नहीं पता कि अर्मान इन सब चीजों से काफी ओपट फील करता है, लेकिन चाहकर भी कुछ कह नहीं पाता, अब रूही को जो वादा चाहिए था कि तीन महीने बाद अर्मान उसके और अपने रिष्टे को, अपने प्यार को अड्रेस करेगा, एक नॉलिज करेगा, वो वादा उसको मिल चुका है अर्मान से, तो उसी खुशी और उसी सपनों की दुनिया में है कि अर्मान तो मेरा ह बस तीन महीना मुझे सेहना है, इन दोनों को साथ में, अबीरा और अर्मान को उसके बाद अर्मान मेरा है क्योंकि अर्मान वादा कर चुका है, तो बस उसी के खुशी में है that she's glowing in love and she's, you know, सज रही है और उसके बाद अर्मान के नाम का दुपट्टा भी पहन रही है, बह और फैमिली का जो उसके उपर एक additional pressure है, वो तो एक अलगी चीज़ है, तो अर्मान के लिए तो बहुत मुश्किल situation है क्योंकि नीचे function चल रहा होता है, रुही अचानक से उसको खीच कर लाती है, बिकास रुही ने अकेले ready हुई है और इतनी वह expectation रख रही है अर्मान से कि अर्मान भी उसकी तारीफ करेगा, तो अर्मान तो कुछ बोलने की condition में है नी, तो लेकिन वो अर्मान को ही तारीफ में कर देती है और अर्मान को बोलती कि तुम बहुत अच्छे लग रहे हो, बहुत अंसम लग रहे हो, मेरे दिल का मैं क्या करूँ, और फिर वो उसकी देखिए कैसे अकेले कमरे में बैठ कर रूही रो रही है, तब ही वहाँ पर अभीरा पहुंचती है, रूही अभीरा को वजह बताती है कि उसके पास मिटी ही नहीं है मूर्ती बनाने के लिए, ऐसे में अभीरा अपने हिस्से की मिटी रूही को दे देती है, साथी साथ अभीरा बता दी है, अर्मान के नाम का लाल दुपट्टा ढून रही है, ऐसे में कहीं न कहीं, रूही को शक हो रहा है कि कहीं अभीरा को अर्मान से प्यार तो नहीं हो गया प्यार ले कि अभीरा है, और अभीरा के लिए, उसका कर्यार उसकी पड़ाई है, अर्मान का कुछ रूही के दिमाग में भी नहीं है, दूर दूर तक, बट फिर और एक सीन भी एक सीन भी जाता है जहां अभीरा दुपट्टा डून रही है और दुपट्टा मेरे पास है और मैं कहीं नहीं सोचती हूं कि यह क्यों परिशान हो रही है यह जो दुपट्टा है जिस पर मान दिखा है इसकी importance is for सुहागने and somebody that is in love तो उसको थोड़ा सा डर लगता है और थोड़ी सी उसको शिक्षक शॉक हो जाता है कि यह कैसे रूही मैं प्यार में हूँ ठीक है अभीरा प्यार में है यही डाउट उसके मन में आता है और आगे जाके वो अभीरा से पूछती भी है कि क्या तु यह वीडियो पसंद आया है आपको पता है आपको क्या करना है जल्दी से लाइक करें कमेंट देके अपनी राइज जरूर दें और ऐसे ही exclusive content के लिए हमारे चानल को subscribe जरूर करें अगर आप यही वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को पहु और पीठिया